Hello students, welcome to Global Online, this is Ankitah Soudh. So, आज हम web browser and search engine के basic concepts आप सभी के साथ share करने वाले हैं. आप सभी students को ये differences भी पता होने चाहिए कि web browsers क्या होते हैं, कितने types होते हैं, क्या-क्या नाम है web browsers के और उसके साथ ही search engine में भी differences आपको पता होने चाहिए. इस वीडियो के साथ मैं आपको surety देती हूँ कि आपके सारे concepts clear हो जाएंगे. Students paper को qualify करने के लिए ये बहुत जरूरी है कि आप सभी examination के level के हिसाब से तयारी करें. और इसके लिए complete course में लेकर आई हूँ जहाँ पर daily live lectures के साथ आपका पूरा syllabus तो cover होगी जाएगा. साथ ही topic wise MCQs और PYQs भी हम आपको देते हैं. Notes मनाने में बच्चों का बहुत समय बर्बाद होता है इसलिए आपको यहाँ पर हम PDF notes देते हैं जिसकी मदद से आप बहुत अच्छे से पढ़ाई कर सकते हो बिना अपना समय बर्बाद किये. साथ ही full syllabus mock test है जो कि बहुत important है आपके revision के लिए और यह 5000 MCQ question bank में से मैं आपको guarantee देती हूँ कि paper 1 में 50 में से 35 plus questions आपको यहाँ से जरूर देखने को मिलेंगे. New batch हमारा coming Monday से start होने वाला है इस batch के लिए और पूरी information के लिए आप या तो given numbers पर contact कर सकते हैं या फिर कुछ free content के लिए भी आप global online आपको download कर सकते हो ताकि आपको पता चल जाए कि कैसा ये course है और कैसे हम आपको services provide करवाते हैं. Search bar में course को search कीजिए content पर जाओगे तो English Hindi bilingual separate courses आपके सामने आ जाएंगे जहाँ पर आपको unit wise folders मिल जाते हैं इसका ये फाइदा है कि आप चाहो तो किसे भी unit में MCQs या theory के जरीए अपनी तयारी शुरू कर सकते हो और यकीन रखिए ये बहुत important course है जो कि आपको exam में बहुत अच्छा score करने में मदद कर सकता है तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का पहला question है examples of web browsers are ठीक है तो यहाँ पर पूछा गया है कि जो web browsers होते हैं जो कि हमारा आज का main topic है उसके example कौन कौन से हैं अब इन चीजों को याद रखने का पहला trick मैं आप लोगों को ये बताती ह कि हम सभी के पास laptop या computer नहीं होते हैं लेकिन mobile android mobile सभी के पास है ठीक है तो अगर हम web browsers और इन सब चीजों को अपने mobile में ही देखेंगे mobile से ही relate करेंगे तो भी आप लोग easily in questions को solve कर सकते हो तो चलिए देखते हैं हमारा पहला option है opera दूसरा option है netscape तीसरा option है internet explorer and last option है mozilla firefox तो आप मेंसे बहुत सारे students ऐसे होंगे जिनोंने ये नाम सुने होंगे तो आपको बताना है कि web browsers कौन कौन से हैं तो सबसे पहले मैं बताती हूँ कि web browsers क्या होते हैं इसको हम लोग या तो simple browser भी बोल सकते हैं ठीक है यह application होती है जिसको की use किया जाता है to access and view the websites यानि कि अगर ह मैं आप लोगों को images के थ्रू बताती हूँ तो यहां पे देख सकते हो आप लोग यह है पहला firefox यह ओपेरा यह है हमारे पास Netscape और यह है internet explorer तो आप लोगों के पास web browser ही नहीं है तो आप लोग इंटरनेट को access ही नहीं कर सकते हो ठीक है तो यहां पे यह four options हैं यह सभी के सभी क्या है web browsers है तो उसे साब से हमारा right answer होगा option number four that is all of the above ठीक है इसके अलावा एक और web browser होता है जो कि commonly हम लोग use करते हैं आप सब लोग बहुत अच्छे level पर उसको use करते होंगे उसका क्या नाम है वो आप लोग मुझे comment section पर भी बिता दीचेगा ठीक है और आगे आने वाले questions में भी हम उन चीजों को detail में discuss करने वाले हैं next question है हमारे पास Google is a so यहां पर simple question पूचा गया है कि Google क्या है ठीक है Google क्या कोई website है ठीक है कोई business software है कोई search engine है या फिर कोई social media है ठीक है तो website क्या होती है अब जैसे आप लोग अगर हमारे paid users हो तो आप लोग हमारी website जिसमें कि हम लोग अपनी सारी information रखते हैं जैसे कि Facebook है Facebook एक social media network है social media website है ठीक है Amazon है जहां से हम लोग shopping कर सकते हैं online ठीक है वैसे ही business से related जो भी software होते है search engine यानि कि एक ऐसे software जिसकी help से हम लोग किसी भी information को internet पर ढूंद सकते हैं ठीक है next आता है social media again जो मैंने Facebook Instagram ये सब engine है क्योंकि Google की help से हम लोग क्या करते हैं कोई भी information जिसकी हमें जरूरत होती है उसको हम लोग directly internet के through web पे उसको search कर सकते हैं ठीक है तो जो भी search engines होते हैं उसमें कोई भी information सर्च करने के लिए दो चीज़े जरूरी होती है पहला होता है keyword यानि कि आप लोग क्या ढूंदना चाहते हो उसका एक basic सी चीज़ आप लोगों को पता होनी चाहिए ठीक है keyword के साथ साथ जो है phrases भी जरूरी होते हैं ठीक है अब जैसे कि मान लीचे आप लोग UGC.net paper 1 के पारे में search करना चाहते हो तो आप लोगों को पता होना चाहिए अगर आप लोग सिर पेपर 1 टॉपिक को सर्च करना चाहते हो तो उस टॉपिक का नाम लिखोगे तो यह सब चीज़ें आती है keywords और phrases के अंदर ठीक है तो Google is a search engine next question है हमारे पास what is browser ठीक है ब्राउजर क्या होते हैं? पहले option में बोला गया है कि यह software होते हैं जिसके थ्रू हम लोग program के source code को browse कर सकते हैं search कर सकते हैं यानि कि इसको access कर सकते हैं दूसरा option बोलता है software है यह जिसके त्रू हम लोग virus को और जो malware होते हैं उनको browse कर सकते हैं उनको access कर सकते हैं तीसरा option बोलता है software जो की यह कैसा software है जो की हमें enable करता है internet users को to view a webpage यानकि हम webpage को किसी भी website को जो है use कर सकते हैं internet की help से ठीक है last option में बोला गया है कि एक ऐसा software है जो की हमें provide करवाता है एक operating system and उसकी security ठीक है तो सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ कि browsers या फिर web browsers क्या होते हैं पहले question में भी हमने यह चीज को discuss किया था लेकिन exam में वही topic की अलग तरह से definition पूछी जाती है तो इसलिए मैंने यहापे same topic के multiple questions रखे हूँ है तो यह software है जो की हमें allow करता है कि हम लोग computer पे जाकर कि किसी भी information को ढूंड सकें find कर सकें या view कर सकें किस के through internet के through ठीक है web browsers क्या करते हैं जो भी हमारा code होता है programming languages आई होप यह term आपने सुनी होगी जादा डिटेल में नहीं जाना है जो भी programming languages होती है उसके tags के through किसी भी चीज को search करने में हमें help करते हैं तो यहाँ पर right answer होगा option number three that is browsers are the software that enables internet users to view a web page ठीक है अब जो भी चीजे हम लोग search करते हैं वो google chrome पे जाके search करते हैं तो google chrome भी क्या है वो एक web browser है next question है हमारे पास website is a collection of so website है जैसे कि हमारी website है global online ठीक है so global online जैसे website है कि इसमें collection है किस चीज का collection है web pages का collection है html के pages का collection है both one and two http page ठीक है तो अगर आप लोगोंने मेरा previous video देखा है जिसमें कि हमने networking से related questions देखे थे तो वहां पे अगर आप लोग समझ चुके होंगे कि यह जो भी http है यह network से related term है तो इस option को हम लोग पहले ही eliminate कर सकते हैं ठीक है तो यह question आप लोगों के लिए बहुत easy होगा अगर आप लोग ने previous networking वाली video देखी होगी तो website क्या होता है जैसे कि global online की हमारी पूरी website है ठीक है इसमें हमारे पास different pages हैं जैसे कि पहले page में आप लोग लोग न करोगे ठीक है दूसरे page में आप लोग क्या करोगी category select करोगी तीसरे page में आप लोग क्या कर सकते हो subject select कर सकते हो जिससे paper one का subject देख सकते हो ठीक है next में आप लो paper two का आपना subject देख सकते हो paper one में अगेन आपके पास options है, हिंदी का है, या फिर English का है, ठीके, तो ये पूरी website है, इसको different modules में divide किया जाता है, तो उन modules को बोला जाता है, webpage, ठीके, so right answer होगा हमारे पास, option number one, तो webpage क्या होता है, ये एक simple document होता है, जिसको के browser पे display करवाया जाता है, ठीके, अब जैसे website है, again मैं Facebook का ही example लेती हूँ, तो Facebook में एक page है, जहां से आप लोग लॉग इन करते हो, दूसरा है जहां से आप लोग अपने friends की list देख सकते हो, तीसरा है जहां पे आप लोग अपनी profile देखते हो, ठीके, next है messages वाला section, इसी तरह से बहुत सारे pages होते हैं, तो separately इन सभी pages को design किया जाता है, ठीके, इन सभी pages को design किया जाता है, और जब उनको combine किया जाता है, तो बनती है complete website, ठीके, तो यहां पे ये चीजें बहुत ही जादा simple है, तो second option भी मैं explain कर देती हूँ, कि HTML क्या होता है, HTML का मतलब होता है hypertext markup language, तो ये एक language होती है, जिसके तरू हम लोग इस तरह के web pages को, और websites को design कर सकते हैं, ठीके, तो ये basic language होती है, designing के लिए, development के लिए, next question आता है हमारे पास, that is, which of the following is not a web browser, तो again यहां पे web browser से related question है, लेकिने यहां पे पूछा गया है कि कौन सा web browser नहीं है, opera, netsurf, www और chrome, ठीके, तो इसमें से दो मैं आभी आप लोगों के साथ discuss कर चुकी हूँ, that is, opera, या फिर कई जगा options में लिखा होगा, opera mini, तो ये तोनों same चीज़े हैं, ठीके, आपने confused नहीं होना है, तो यहां पे आप लोग डाइग्राम की help से भी मैं आप लोगों को बताना चाहती हूँ, Google Chrome जो है, ठीके, Chrome लिखा होगा, या फिर यहां पे लिखा होगा Google Chrome, तो ये दोनों चीज़े एक ही है, ठीके, इसके through भी क्या कर सकते हैं, हम लोग information को search कर सकते हैं, और पेरामीनी के through भी कर सकते हैं, और नेट सर्फ के through भी कर सकते हैं, तो अब बात करते हैं कि www क्या है, इसकी full form है, world, wide, web, ठीके, world का मतलब है पूरे संसार में, web का मतलब होता है जाल, ठीके, यानि कि पूरे world में एक ऐसा जाल बिचा हुआ है, जिसके through हम लोग internet के through किसी भी information को सर्च कर सकते हैं, ठीके, यानि कि जो www है ये web browser नहीं है, लेकिन ये web browser के अंदर काम करता है, अगर web browser होगा तो उसके अंदर www जरूर काम करेगा, without www, web browsers useless है, ठीके, इसको हम लोग worldwide web बोलते हैं, या फिर इसको W3 भी बोला जाता है, ठीके, तो ये क्या है, ये एक interconnected system है, जिसमें कि different-different public web pages को हम लोग access कर सकते हैं, internet की help से, ठीके, किसी भी तरह की information, कुछ भी हम लोग पूरी दुनिया में, हमारे दिमाग में, जो भी चीज़े हैं, हम लोग जब उसको search करते हैं, तो सबसे पहले हम open करते हैं, web browser, ठीके, web browser में open करने के बाद हम जाते हैं, www section में, ठीके, तब ही हम लोग उस information को access कर सकते हैं, next question is, what is a client program that acts as an interface between user and worldwide web, ठीके, तो user है हम लोग, जो की internet चला रहे हैं, laptop, mobile को use कर रहे हैं, ठीके, and worldwide web क्या है, यह एक internet service है, ठीके, worldwide web है, तो यहाँ पर बोला गया है, what is a client program, जो की एक user और www के बीच में, एक interface की तरह काम करता है, interface का मतलब है, कि किसके थूँ, हम लोग internet तक बहुन सकते हैं, यह question अभी हम लोग उने discuss किया, ठीके, question number five में हमने यहीं बाते discuss किया है, लेकिन वो different language थी, तो again यहाँ पर मैंने इसलिए question repeat किया है, ताकि आप लोग समझ सको concept को clearly, कि examiner कैसे तरीके से same question को पूछ सकते हैं, ठीके, तो right answer होगा हमारे पास, option number one, that is web browser, तो हमारे पास एक mobile होगा, mobile में Google Chrome होगा, कोई भी web browser हो सकता है, हम लोग Google Chrome की बात करते हैं, ठीके, Google Chrome में www के through ही हम लोग चीज़ों को access कर सकते हैं, ठीके, तो यहाँ पर HTML में आप लोगों को बता चुकी हूँ, अब बात करते हैं URL की, ठीके, तो exam में URL की full form भी पूछी जाती है, इसकी full form होती है, uniform resource locator, ठीके, तो यह क्या है, यह mechanism है जिसको की browsers use करते हैं, ठीके, तो uniform resource locator जो है, इसको web browsers में ही use किया जाता है, www को भी web browsers में ही use किया जाता है, ठीके, और इसमें हम क्या करते हैं, किसे भी information को हम retrieve कर सकते हैं, use कर सकते हैं, publish कर सकते हैं, internet पे, web पे, ठीके Next है OS, OS का मतलब होता है operating system, ठीके, अब जैसे हम लोग बोलते हैं, कि हम लोग android mobile use करते हैं ठीके, laptop या computer में windows use होती है, यह terms आपने सुनी होगी, तो android और windows क्या है, यह operating systems है ठीके, यानि कि एक ऐसा system है, जिस भी हम लोग operate कर रहे हैं, काम कर रहे हैं So operating system में एक software होता है, ठीके, जिसके तुरू हम लोग किसी भी काम को operate कर सकते हैं, manage कर सकते हैं किसी भी mobile में, किसी भी computer पे, ठीके Next question is, an example of an internet search engine तो यहाँ पे बात करते हैं, हम लोग search engine की, ठीके, पहला है Windows, Linux, Google, MS Word तो यहाँ पे चार options है, increment diagram की help से आपको बताती हूँ, ठीके, तो यह है images तो सबसे पहले हमारे पास Windows, अगर आप लोग ने mobile laptop चलाया होगा कभी तो आप लोग देखोगे कि इस तरह की screen नज़र आती है, ठीके या फिर आप लोग ने अधर laptop नहीं देखे है, Windows phone ही देखे होगे तो अभी आप लोग समझ सकते हो, कि यह क्या है, यह Windows इस तरह से नज़र आती है ठीके, तो क्या हम लोग Windows पर directly search कर सकते हैं, क्या यह search engine है या नहीं है ठीके, Windows क्या है, previous question में बताया मैंने, कि Windows है एक operating system, ठीके, and जो search engines होते है, search engines होते है, कि जिसकी help से हम लोग किसी भी data को search कर सकते है ठीके, दूसरा है Linux, Linux भी क्या है, यह operating system है, यह है Linux का एक example, ठीके, detail में नहीं जाना बस इतना याद रख लो, कि Windows and Linux जो है, Linux हो गया, Unix हो गया, Android हो गया, यह सब चीज़े operating system की category में आती है ठीके, next आता है हमारे पास MS Word, तो यह है हमारे पास MS Word, ठीके, अभी जैसे हम लोग यह काम कर रहे हैं, वीडियोस बना रहे हैं, ठीके, आप लोग देख रहे हो, यह slides, यह white pages, ठीके, यह सब चीज़े MS Word यह MS PowerPoint पे बनाई जाती है ठीके, तो यह क्या होता है, यह एक word processor होता है, अब जैसे यह मैंने यहां पे लिखा हुआ है, इसका color मैं change करना चाती हूँ, इसका size मैं change करना चाती हूँ, तो यह सब चीज़े हम लोग MS Word के थ्रू कर सकते हैं, ठीके, तो यह एक ऐसा software है, जिस पे की word processing हम लोग easily कर सकते है productivity, productivity software इसको बोला जाता है, ठीके, next आता है Google, तो हम लोगों को कुछ भी search करना होता है, हम लोग Google पे जाते हैं, यहां पे कुछ भी चीज़े लिखते है, last way button होता है, okay, और जो भी information हमें चाहिए होती, वो मिल जाती है, तो यह क्या है, यह एक search engine है, यानि कि जिसकी help से हम ल type of information, तो जो Google है, आप लोगों को सभी को पता होना चाहिए, कि search engine मतलब Google, ठीके, तो Google पे हम लोग क्या क्या चीज़ों को search कर सकते हैं, क्या हम कोई documents को सर्च कर सकते हैं, document में हमारे पास आ जाता है, जिसके हम लोग को PDF फाइल डाउनलोड करते हैं, जिसे NTA कि अगर आप ल वीडियों से देख सकते हैं, next है images, next option है all of the above, तो आप लोगों ने Google पे हमेशा कुछ ना कुछ सर्च किया होगा, तो यह बहुत easy question है, इसका right answer होगा, option no.4, that is all of the above, next question is, search engines maintain heavy database of keywords and URL, तो URL, यह मैं आप लोगों को अभी बता चुकी हूं, क्या होता है, ठीके, keyword भी मैंने आ search engine में, ठीके, इसमें बूला गया है, कि जो search engines होते हैं, जैसे कि Google है, यह heavy database को maintain करते हैं, तो database क्या होते हैं, database यह information होती है, जिसको की setup किया जाता है, एक ऐसे तरीके में setup किया जाता है, जिससे कि हम लोग easily information को access भी कर सकते हैं, ठीके, उसको manage भी कर सकते हैं, जरूरत पर इस information को update यानि की change भी कर सकते हैं, ठीके, तो जो भी website होती है, जैसे कि Google है, Facebook है, कोई भी website है, जहां पर बहुत सारे लोग काम कर रहे हैं, बहुत सारे लोग उसको use कर रहे हैं, तो जहां पर उस website की information हमारी store होगी, उस चीज को बोला जाता है, database, ठीके, इस question में आप ल and mobile में चाकर के अगर Google पे कुछ सर्च करते हैं, तो भी ये same चीज नजराती है, ठीके, ये होता है URL, तो इसका right answer है हमारे पास, option number one, कि ये search engines जो है, वो बहुत बड़े level पे database को use करते हैं, ठीके, and इस database में keywords और URL को store किया जाता है, तो हमारा आज का last question है, what is search using a search engine, again same question है, अभी हमने discuss किया, लेकिन language different है, ठीके, तो search engine में हम किसी information को search करते हैं, web pages को search करते हैं, web pages for specified index terms, उसको use करते हैं, या फिर web pages, जिसमें की कोई information होती है, किसी search item से specified, सरफ उसको search करते हैं, यहां पे हमारा right answer होगा option number 4, that is, हम लोग search engine में web pages को search करते हैं, एक particular information से related, ठीके, तो search terms, यानि की जिसमें चीज़ की जरूरत है, हम लोग directly उसको यहां पे search कर सकते हैं, ठीके, तो यह थे हमारे आज के 10 questions, जो की बहुत जादा important and expected questions होते हैं, I hope आप लोगों को यह 10 questions अच्छे से समझ आ गए हैं and अगर इन questions में आप लोगों को कोई भी query है, तो आप लोग comment करके हमें जरूर बताइएगा, हमारी team definitely आपकी help करेगी, कर सकते हैं, एका हैं मारी हैं जरूर paying क कर लोगों के लाओब हैं and out, बतरो रीपन के जो पीज़ा हैं